Good morning everyone. आज हम blue print का जो लास्ट टेबल है वो देखेंगे, जिसमें हमने देखा था कि blueprint is a three dimensional structure, जिसमें the first one is division according to the objective. The objective are knowledge, understanding, application and skill, जो आप सबसे ऊपर देख रहे होंगे। Division according to content, content जो आप प्रोज, पोइट्री एंड ग्रामर देख रहे हो लेफ्ट साइड में ये आ गया। And division according to types of question, types of question भी आपको knowledge, understanding, application and skill के नीचे दिख रहा होगा। L it is for long question, S for short question, O for objective type of question. तो इस तरीके से नॉलेज में long, short and objective, understanding में long, short and objective, application में long, short and objective and skill में भी also long, short and objective. इस तरीके से हमको क्या करना है, तीनों का कंबाइंड टेबल बनाना है। जो हमने थ्री dimensional स्ट्रक्चर बोला है, थ्री टेबल्स अलग अलग देखे थे हमने, तो तीनों टेबल को अब क्या करेंगे हम एक साथ मर्ज करेंगे। This is the final blueprint of a unit test. तो we have taken an example of English subject, जिसमें से हमने प्रोज, पोइट्री एंड ग्रामर लिया है। तो द टीचर विल डिसाइड कि कितना वेटेज दिया है। प्रोज में आप देखो कि आप नाइन मार्क्स का दिया है, आप लास्ट एक्सट्रीम राइट में देख रहे हो तो नाइन मार्क्स। पोइट्री में नाइन मार्क्स दिया है आपको, इसका वेटेज एंड ग्रामर को सेवन मार्क्स दिया है वेटेज। इस तरीके से टोटल जो आ रहा है ट्वेंटी फाइव मार्क्स। अब यहाँ पे ये देखा है प्रोज, आप सबसे पहले देखो प्रोज में, प्रोज में क्या किया है, नॉलेज के, नॉलेज में ऑब्जेक्टिव टाइप ऑफ क्वेश्चन दो पूछे हैं वन वन मार्क्स के। आपको ये पता है ना, objective type it's a very low level question, इसका वेटेज होता है एक मार्क्स के लिए। तो नॉलेज में ऑब्जेक्टिव टाइप ऑफ क्वेश्चन दो पूछे हैं मगर वन वन मार्क्स। देन आप अंडरस्टैंडिंग में आ जाइए, प्रोज के लिए ही शॉर्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन में दो, दो मार्क्स के लिए पूछा है, ठीक है, क्योंकि हमने शॉर्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन को टू मार्क्स किए है। देन एप्लीकेशन में हमने लॉन्ग में थ्री मार्क्स वेटेज दिया है प्रोज को और स्किल में टू मार्क्स। इस तरीके से नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हो रहे हैं, फाइव। ऑब्जेक्टिव के दो, शॉर्ट का एक, लॉन्ग का एक और फिर स्किल में शॉर्ट का एक। इस तरीके से number of question will be five, but mark is one plus one two, two plus two four, seven eight nine. Total marks will be nine. किसके लिए, प्रोज के लिए। उसी तरीके से हम पोइट्री में देखेंगे, नॉलेज में ऑब्जेक्टिव में वन वन मार्क्स, अंडरस्टैंडिंग में शॉर्ट में टू टू मार्क्स, ठीक है, और ऑब्जेक्टिव में अंडरस्टैंडिंग में वन मार्क्स और स्किल में टू मार्क्स शॉर्ट के लिए। इस तरीके से number of question will be six and the total marks will be nine. One plus one two, two plus two ये फोर हो गया, फोर four six seven eight nine nine marks आपका पोइट्री का वेटेज हो गया। ग्रामर में देखेंगे ऑब्जेक्टिव नॉलेज में objective type of question one marks के लिए और अंडरस्टैंडिंग में ऑब्जेक्टिव वन मार्क्स के लिए एप्लीकेशन में नहीं दिया हुआ है और स्किल में भी नहीं दिया हुआ है, ठीक है? और एप्लीकेशन में थ्री मार्क्स के लिए पूछा गया है लॉन्ग के लिए। तो इस तरीके से number number of question five होते हैं और उसके जो टोटल मार्किंग होती है सेवन। तो प्रोज के लिए नाइन मार्क्स का वेटेज है, पोइट्री के लिए नाइन मार्क्स का वेटेज है, ग्रामर का सेवन मार्क्स का वेटेज है। अब आप एकदम एक्सट्रीम टोटल पे आ जाइए, जब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ऑब्जेक्टिव टाइप जो फाइव दिख रहा है आपको, तो ये क्या है, objective type of question knowledge के फाइव मार्क्स के हो गए, अंडरस्टैंडिंग के आपको आठ मार्क्स का हो गया, एप्लीकेशन सिक्स हो गया और स्किल के लिए फोर मार्क्स। तो total will be twenty five. आप इधर से देखोगे आप nine plus nine plus seven is twenty five. इस तरीके से ट्वेंटी फाइव मार्क्स का यूनिट टेस्ट एक कंप्लीट बन जाता है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। इस तरीके से आपको क्या करना है, अपने मेथड का कोई भी टॉपिक निकाल के, एक यूनिट निकाल के, जैसे हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, मैथ्स हो, साइंस हो, तो सब लोग क्या कर सकते हैं, इस तरीके से एक टेबल बनाएंगे और फाइनल आपका ये A P C two, A P C two भी है तो वो आप एक प्रिपेयर करेंगे और फाइनल प्रिंट आप मुझे बताएंगे। तो I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.